आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते नेजर स्कीप टीटिट चैनल में आपका स्वाधत है मैं हूँ इदू नवजार सिसु के सरीर की प्रतेक आंगी की साफ सफाई उसकी उचित देखभाल जरूरी होती है अपने पिछले वीडियो में मैंने बच्चे की जीप की साफ सफाई क्यों करनी जरूरी होती है किस तरह से करनी चाहिए और कौन-कौन से समस्याएं होती है इसके विसम जानकारी देए थी अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो चेक आउट करके उसे जरूर देखिए इसके अरामा बच्चे के प्राइविट पार्ट के साफ सफाई क्यों जरूरी होती है किस तरह से करनी चाहिए कौन-कौन से समस्याएं आ सकती है अगर आपने साफ सफाई नहीं की इस प कान से निकालना बहर जरूरी हो जाता है और बचे को कान में किन-किन वजहों से दर्द होता है किन-किन वजहों से खुजलाहट होती है इस वीडियो में इसी टॉपिक पर चर्चा करने जा रही है एक छोटी से रिक्वेस्ट तो वीडियो पसंद आ जाएगी तो प्लीज ल परेंस होते हैं उन्हें इन सभी बातों के जनकारी हो जाएं सबसे पहले बच्चे के कान में दर्द किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन-किन और खुचलाहट भी होती है इसके अलमा अगर आप लेट करके दूद पिलाती है तो जैसा कि मैंने कहा कि सभी नसे जो होती है एक दूसरे में कनेक्ट होती है तो बच्छा मुझ से जब दूद पिता है और आप लेट करके दूद पिला रही है तो कान में दूद जाने के संभ आपको अब इन सब अगर बच्चे कादे दर्द सकती, रखोसों सकता है अब इना समझने हो को आप इसह समझ सकती है और किस तरह से इसे छुट कर अपा सकते हैं अगर आप के बच्चे के कान में दर्द हो रहा है बच्चा रो रहा है कान के तरफ हाथ ले जाकर के इस तरह से रब करने की कोशिस कर रहा है जादा तेज रो रहा है इरिटीट हो रहा है इस्तेमाल करके बच्चे के सर्दी जुखाम है उससे उसे छुटकारा दिलाईए के इस तरह से आपको होमरेमेडी कौन-कौन से इस्तेमाल करनी है इसके लिए मैंने सेप्रेट वीडियो दिया हुआ है तो आप चाहें तो चेक आउट करके उसे देख सकती है मैं नीचे डिस् अगर नहीं तो आप एक दो दिन इस तरह से करके देखिए यानि कि बच्चे को नहलाने के तुरंद बाद आप इस तरह का कौटन का एकदम से सौट कपड़ा लेजिए सूखा कपड़ा एकदम सौट सौखा और साफ कपड़ा लेजिए आपका हाथ भी एकदम से साफ होना सरहा है और इस तरह से रोल करना है अन बायका लेजिए इस साफ पूच करने से क्या होगा यह प्रुष करने से क्या होगा यह कपड़ा इंद मीण से सूखा है यह एक पानी नमी उपड़ा ओगी डिह अ, जय नहीं रह जात दुड़ा और रह जा जाएगा नौ धर और प्ठ बार इस तरह से आप जरूर करिये बार के इस तरह सी तरह से करना में हम आप लाएं जेखे जरूर ये अब आप नों एक आप यह ना मुख लेखा कि क्या बचा भी भी रो रहा है या फिर उसे दर्द महसूस हो रहा है या फिर बच्चा कान के पास हाथ ले जाकर के रफ करने की कोशिस कर रहा है तो आप टॉर्च जला करके देखिए कि क्या बच्चे की कान में वैक्स वगरा ज्यादा हो गया है अगर हाँ तो फिर आपको तुरें डॉक्टर के पास जाना है आपको अपने से वैक्स निकानने की पिल्कुल कोशिस नहीं करनी है ये वैक्स क्या होता है इसे हम समझ लेते हैं कान में बैक्स कान की सुरच्छा के लिए प्रकुर्टिक रूप से प्रकुर्टि नहीं बनाया हुआ है और वो प्रकुर्टिक रूप से अपने आप से निकल भी जाता है यह एक तरह का चिपचीपा पदार्थ होता है जो कान के सुरच्छा के लिए बहुत जरूरी होता है क्योंकि जैसे कि हमारी आखें हैं यहाँ पर यह जो होता है पलक इस पर जो बाल होते हैं जरा सा तेज हवा चलती है या फिर कुछ भी ऐसे सामने से किटाड़ुआ गया तो तुरन ताक की पलके जो होती है वो अपने आप बंद हो जाती है और आख में कोई भी चीज नहीं जा पाती है इसके उपर धोल मिटी जम जाती है और हम जब मूह दोते हैं तो इस तरह से पानी डाल करके दोते हैं तो पूरा क्लीन हो जाता है तो जो गंदगी रहती है वो बाहर ही बाहर साफ हो जाती है तो इसी तरह से कान में वो जो चिपचिपा पदार्थ जो वैक्स है वो कान के सुरच्छा करता है जो भी बाहर से धूल मिट्टी के कर जाते हैं या फिर कोई कीटाडू चला जाता है तो उसमें फस जाता है उस चिपची पे पदार्थ में चिपक जाता है अगर कोई कीटाडू अगर जिसे चिंटी मुंगी होती है वो कभी कभी चली जाती है अगर आपने ध्यान नहीं दिया या फिर इधर उदर से कहीं से चली गई तो इससे भी कान में बहुत दर्द होता है बच्चों को भी और बड़ों को भी लेकिन वो चीज इसमें चिपक जाती है अपने आप ही डिस्टार्ज हो जाती है लेकिन अगर कान में दर्द हो रहा है और आपने चेक किया कि वैक्स ही है तो आपको एक बार डॉक्टर के पास मेर कः बारें वरकके लेक। पार नुट्टर करता है तो आपको जाकयों कि तूझक प्षक बेंकर ऑप को का मैं दीक होड़ी अजिए ताट है मैं वरुत के पास ला सब 부탁 guitare चांच इलिपने हुआने उनसे आपको टूब के लिए कम लिए आपको बें। कि अगर ड्क्रस ने कहा कि वैक्स इर ड्रॉप के लिकल पनमा औरि जाए गाल проблем अगर इसने वहां तो फोर्स नहींन प्रेजलों को धूर्ड प्रसंट के लगा इसे प्रफ तो रह धूंछ यूं उमारे, तो आप ध्यान दिजै दो दोम सहता है लाश्रीय तो दोम है आप सो करके दूद पिलाती हैं अगर सो करके दूद पिलाती है तो आप उसे स्टॉप कर देजिए और इस तरह से जो मने बताया कि कॉटन के कपड़े से सुखा देजिए ताकि वहाँ पन्नमी न रह जाए तो यह वजहें होती है इन्हें आप जरूर ध्यान देजिए कान के आउटर इरिया की साफ सफाई आप जरूर करिए प्रति दिन नहीं कर सकती है तो दो तिन दिन छोड़ करके करिए या सफता में एक दिन करिए कान के आउटर इरिया की साफ सफाई के लिए भी आपको इस तरह से कॉटन का सौट एकदम से कपड़ा लेना है साप कपड़ा हो और पीची की तरह भी इस तरह से साफ कर देना है। और फिर कान की अंदर भी संक्रमन बढ़ जाएगा और धूल मिटी जमा रहने से यहां पर बार-बार बची खुजराहट भी मसूस होती बच्चा खुजली कर देगा तो इससे क्या होगा उसे नाकुनोकरा लग सकता है जखम लग सकता है तो इससे भी बचे को तकलीफ हो यहां पर पूरा अच्छी तरह से इस तरह से थोड़ा हलका गीला करके गरम पानी में तो ही आपको साफ करना है और अंदर की तरफ और यहां पीछे की तरफ यह जो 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 होता है सीर और कान के बीच का यहां पर आपको सूखे कपरे से साफ करना है यहां अंदर की तरफ यह जो आइंटेरिया होता है यहां पर कभी-कभी लोग ध्यान नहीं देते हैं तो यह इसके लिए आपको जबी आप नहला रही है तो इस तरह से हलका यहां पर जैसा कि सुखा करके ले लेना है और कोसिस करना है कि थोड़ा हवा लगे बच्चे को कड़़ें घचाना नहीं फट्रण करना है तो अशा नहीं फिछल है एक्टम से घखा रहे जब्पना को सब्तार कान की मोज़ए जोड़ा हो एक्दम से और यहां पर नहीं पस वगर हो रहा है या फिर दरारे पड़ गई है तो इस तरह से अलगा सब कर देंगी तो यहां पर आची खासी हवा लग जाएगी इसके अलबा यहां पर ऑईलिंग दिरूर करके लेजिए क्योंकि ऑईल लगाने से यहां की जो इसकीन है वो चिकनाहट बनी रहती है तो इससे दोनों इसकीन यानि यह इसकीन और यह इसकीन एक दूसरे में चिपकती नहीं है और इस तरह कोई चक्खम लगने के संभवना नह जलाहट होती है अच्छा दर्द हो रहा है बच्चे को और बच्चा रो नहीं रहा है और बहुत उदासा लग रहा है या फिर बच्चा रो रहा है अपना हाथ यहां नहीं ले जा रहा है तो आप ऐसे समझे की बच्चे के कान में ही दर्द हो रहा है देखिए जब आपने स आप बंहुतर से हात रख कर देखिए घर उससा है allora ़ो सकता है पानी जाने के वज़क्ता है हैं रोह सकता है या फिर बैक्स जम जाने के वज़से हो सकता है आगर आप ऐसा अपको दिख रहा है तो आप डॉक्टर के पास आईए नहीं तो फिर जो मैंने बताया प्रोसेस उसे करके जीए हाई हो कि जो जानकारी मैंने इस वीडियो में दी है इससे बच्चे के कान में किन-किन मजहों से धर्द होता है और किन-किन मजहों से घुजराहाट होती है उसे आप किस तरह से क्योर कर सकती है और किस परिस्ति में आपको डॉक्टर के पास आना है किस तरह से आपको कान की साफ सफाई पर ध्यान देना है यह समझने के लिए वीडियो आपके लिए जरूर हेलफुल होगी वीडियो प्यान देना है